हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? सो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Sunil Kaushal में। फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं डीएवी स्कूल और दो और बड़े स्कूलों की vacancies के बारे में। आज की जो vacancies हैं उसमें सी टेट या टेट कंपलसरी नहीं है, मैंडेटरी नहीं है, ठीक है। और आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप इन jobs के लिए अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, आपके दिमाग में कोई और भी किसी भी तरह की एडवाइस हो, कैसी jobs आप लोगों को चाहिए, वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। कौन सी स्टेट में आप लोगों को jobs चाहिए वो भी आप लिख सकते हैं कमेंट बॉक्स में। और इसके अलावा आपको मेरा काम कैसा लग रहा है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, ठीक है। और किसी की अगर जॉब लगी है कि नहीं, किसी को अगर इंटरव्यू कॉल आई है वो भी लिखा करें, ताकि बाकी बाकी लोगों को भी मोटिवेशन मिलती रहे। और इसके अलावा आप मेरा टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिनके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दे रखे हैं। तो दोस्तों, अब आज की जो jobs हैं वो डिस्कस करते हैं कि कौन-कौन सी vacancies हैं, कहाँ-कहाँ से आई हैं और कैसे आप लोगों ने अप्लाई करना है। तो सबसे पहली जो वैकेंसी है वो है B B D D A V public senior secondary school की तरफ से। तो यहाँ पे जो vacancies आप लोगों के लिए निकली हुई हैं वो है kindergarten teachers required, primary teachers are also required for English, social study, mathematics. इसके अलावा पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की जो रिक्वायरमेंट है that is for commerce subject. तो दोस्तों, candidate who wish to apply for the post required to go through the details furnished below. जो vacancies अभी आप लोगों को मैंने दिखाई, किंडरगार्टन टीचर्स, प्राइमरी टीचर्स और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए, इन्हें इनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। और सैलरी इन्होंने नो बार लिखी है, मतलब जो भी डीएवी की टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं, नॉर्म्स होते हैं, उसके अकॉर्डिंगली ही आप लोगों को यहाँ पे सैलरी मिलेगी। इसके अलावा अब जो कैंडिडेट्स हैं विद सी टेट और पी एस टेट क्वालिफाइड को प्रेफर किया जाएगा। अब प्रेफरेंस का मतलब होता है कि अगर हमें C TET P S TET candidate नहीं मिलता है तो हम बिना C TET P S TET candidate को भी फिर कंसीडर करेंगे। प्रेफरेंस की बात हो कर रहे हैं यहाँ पे, मैंडेटरी नहीं है मतलब। और लेकिन एक एडिशनल चीज़ है, आप लोगों की इंग्लिश की पकड़ अच्छी होनी चाहिए। You should have good fluency in English speaking. Interested and eligible candidates are required to apply immediately. जो लास्ट डेट रहेगी आप लोगों की छः से सात सितंबर तक रहेगी, वैसे सिक्स सितंबर तक, ठीक है। एक नौ दो हज़ार इक्कीस से लेकर के पाँच दिन जोड़ दीजिए, छः सिक्स ऑफ सितंबर को लास्ट डेट रहेगी अप्लाई करने की। B B D D A V public senior secondary school. तो इनका एड्रेस नोट कर लीजिए, B B D D A V public senior secondary school, Chanarthal Khurd, Fatehgarh Sahib, Punjab में है ये। इनका ईमेल एड्रेस आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। इस ईमेल आईडी पे आप लोगों ने जल्दी से जल्दी अपना बायोडाटा भेजना है। इसके अलावा इनकी वेबसाइट की का जो यूआरएल है वो भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। आप चाहें तो आप इनकी वेबसाइट विज़िट कर सकते हैं, वहाँ पे आप लोगों को स्कूल के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पे इन्होंने अपना एडवर्टाइजमेंट में फ़ोन नंबर नहीं दिया हुआ है। अब इसके अलावा बात करते हैं दूसरे दो स्कूलों के बारे में। अगला स्कूल है क्रेसेंट कैसले पब्लिक स्कूल और यहाँ पे जो अभी लेटेस्ट एडवर्टाइजमेंट आई हुई है for the subject of computer application for the following subject to handle ICSE और आईएससी दोनों तरह के बच्चों को आप लोगों को हैंडल करना है और कंप्यूटर एप्लीकेशंस में as well as business study की भी यहाँ पे कॉमर्स में पोस्ट आप लोगों के लिए ओपन होके आई है। काफ़ी अच्छा स्कूल है दोस्तों ये भी, क्रेसेंट कैसले पब्लिक स्कूल। अब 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 ये स्कूल कहाँ पे लोकेटेड है, how you have to apply, तो लोकेशन जो है दैट इज़ उटाकामुंड, उटाक उटाकामुंड ऊटी में है ये, and it is in Tamil Nadu India. And मेरे कोई one of my friend has written in the comment कि तमिलनाडु में बताइए सर, तो आपके लिए जॉब आ गई है। बाकी ये नंबर्स मैंने शेयर किए हुए हैं, I have already share these numbers in the screen, you can call and confirm the these posts also. अब इसके बाद बात करते हैं कि अगले स्कूल के बारे में। जो अगला स्कूल है उसमें जो vacancies आप लोगों के लिए निकल के आई है, टीजीटी फ्रॉम क्लास सिक्स से लेकर के क्लास एट तक सब्जेक्ट रहेंगे English, mathematics, science and social science. Qualification candidate must be graduate and with BEd, ठीक है। और जो लोकेशन है वो है रायबरेली उत्तर प्रदेश में। सैलरी कोई आप लोगों के लिए इशू नहीं रहेगा, सैलरी बहुत शानदार यहाँ पे आप लोगों को मिलने वाली है। स्कूल का नाम है Lucknow public school, ACP Singh foundation है ये। तो यहाँ पे आ, इसके अलावा दोस्तों आप यहाँ पे कांटेक्ट करके भी पूरी जानकारी ले सकते हैं। और Lucknow public school NAV award Abul Hasan, ये पड़ जाता है रायबरेली में, ठीक है। तो इन्होंने जो एज मांगी है वो 25 साल से 45 साल, 25 टू 45 ईयर्स तक होनी चाहिए। Interested candidates can report at the venue as mentioned above. जो एड्रेस आप लोगों को बताया है, आप यहाँ पे वॉक इन इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं। Last entry will be allowed latest by 2 P M only. ये मैनेजर लोकेश सिंह की तरफ से नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए आई है। सो फ्रेंड्स, अगर आज का वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ लाइक बटन ज़रूर दबाएं। मेरी तरफ से शुभकामनाएं, बेस्ट ऑफ लक। कोई भी कमेंट हो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मिलते हैं अगले वीडियो में नई jobs के साथ, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।